अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, होप के सब ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे। आज हम बड़ा नरमो नाजुक और मुलायम किस्म का lachedar patisa बनाएंगे जो बहुत ही मज़े का बनता है। आपको बेकरी से मिलता है ना, बिल्कुल वही टेक्सचर होगा, वही मज़ा होगा। अच्छा, मुझे patisa बनाने वाला काम बड़ा इंटरेस्टिंग सा लगता है, बड़े मज़े से मैं बनाती हूँ, बड़ी खुशी से बनाती हूँ और बड़ा मज़ा आता है जब ये नरमो नाजुक से इसके धागे बनते हैं तो बड़ा अच्छा लगता है। मुझे उम्मीद है आप भी इस रेसिपी को मज़े से देखेंगे और बोर नहीं होंगे। तो चलें ये मज़े की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। पैन लेंगे एक जो कि गीला था तो मैंने उसे चूल्हे पर रख कर ड्राई कर लिया है। अब इसमें Desi Ghee डालेंगे, एक चम्मच के बराबर Desi Ghee डालेंगे, एक टेबलस्पून Desi Ghee चाहिए होगा। Desi Ghee की रेसिपी भी आप दे सकते हैं, मैं पहले बता चुकी हूँ। एक कप मैदा डालेंगे। मैदे को आप छान लें पहले, फिर इस्तेमाल में लाएं। बेसन को भी पहले छान लें। बेसन है एक टेबलस्पून के बराबर। और अब हम इसे रोस्ट करेंगे। फ्लेम आपकी बिल्कुल लो होनी चाहिए, लो फ्लेम पर हम इसे रोस्ट करेंगे। तो फ्लेम भी मैं आपको अभी दिखाती हूँ कि कितनी होनी चाहिए। इसके अलावा अगर आप ज़्यादा मिकदार में patisa बनाना चाहते हैं तो हर चीज़ की मिकदार डबल कर लें। यानी एक कप मैदे से मैं बना रही हूँ, आप दो कप मैदे से बना रहे हैं तो दो कप मैदा होगा तो दो चम्मच Desi Ghee होंगे, इसी तरह दो चम्मच ही बेसन होगा। अच्छा, एक बात आपने ध्यान में रखनी है, स्पैचुला आप मुसलसल अंदर चलाते रहें, ये नहीं कि छोड़कर बैठ जाएं, वरना ये जल जाएगा, नीचे लग जाएगा, नीचे से ख़राब हो जाएगा। तो इसे मुसलसल चम्मच को चलाते ही रहना है। तकरीबन दस से बारह मिनट लगेंगे हमें लो फ्लेम पर इसे रोस्ट करते हुए। अगर मेरा छोटा सा कैमरा आपको दिखा दे तो देखें, ये मैं बिल्कुल लो फ्लेम पर इसे रोस्ट कर रही हूँ, इतनी ही फ्लेम होनी चाहिए। आमतौर पर मैं वीडियो बिल्कुल काट काट कर छोटी सी कर देती हूँ ताकि देखने वाले भी जल्दी से देख लें और जल्दी से कुक कर लें, बना लें। लेकिन आज थोड़ी टेक्निकल किस्म की रेसिपी है जो देखने से ताल्लुक़ रखती है, इसलिए लंबी हो जाएगी थोड़ी सी रेसिपी, तो ज़रा सब्र और तहम्मुल के साथ देखिएगा। लेकिन कोई बात नहीं, हम साथ में कुछ काम की बातें ही करेंगे, कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स चलती रहेंगी हमारी। तो आपने वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, आगे पीछे करके नहीं देखना, जोड़ तोड़ कर नहीं देखना। इससे क्या होगा, कोई ना कोई स्टेप मिस हो जाएगा, तो ऐसा आपने बिल्कुल भी नहीं करना। अच्छा, तो अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बताती चलूँ कि मेरा फेसबुक पेज भी है Kitchen with Munazza के नाम से। अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक भी कर लें, फॉलो भी कर लें। वहाँ पर मैं अच्छी अच्छी तहरीरें लिखती हूँ, मालूमाती भी होती हैं, हंसने हंसाने वाली भी होती हैं।
और munazza zulfiqar के नाम से मेरी फेसबुक आईडी है, उसे भी आप फॉलो कर सकते हैं। बातें भी हमारी चलती रहेंगी, लेकिन नज़र आपको स्क्रीन पर रखनी है। आपने देखा कि मैदे ने हल्का सा कलर चेंज कर लिया है, तो अब हम क्या करेंगे, फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे एक डिश में निकाल कर रख देंगे। अच्छा, तो देखें जिसमें मैंने मैदा रोस्ट किया है उसी पैन को दोबारा रुमाल के साथ साफ़ करके चूल्हे पर रख दिया है। एक कप चीनी डालेंगे, यानी जितना मैदा होगा उतनी ही चीनी डालनी है। एक कप मैदा है तो एक कप ही चीनी डालेंगे। साथ में पानी शामिल करेंगे। आधा कप भी पानी नहीं होना चाहिए, आधे से भी आधा कप पानी हमें शामिल करना है, मतलब थोड़ा सा पानी चाहिए होगा। अगर आप दो कप मैदा यूज़ कर रहे हैं ना, तब आपको आधा कप पानी चाहिए होगा। इसी से आप हिसाब लगा लें कि थोड़ा सा पानी यूज़ होगा। फ्लेम हमारी बिल्कुल लो होनी चाहिए। लो फ्लेम पर हम शीरा तैयार करेंगे। जैसे ही चीनी पानी में हल होना शुरू होगी, हम इसमें टाटरी शामिल करेंगे। ये देखें, एक चुटकी के बराबर टाटरी शामिल करनी है हमें। अगर ज़्यादा शामिल करेंगे तो हमारा शीरा खट्टा हो जाएगा, टाटरी खट्टी होती है। तो शीरा बनाते हुए चम्मच हम इसमें मुसलसल चलाते रहेंगे। बिल्कुल भी ऐसे नहीं करना कि बीच में शीरा छोड़ा और मोबाइल यूज़ करना शुरू कर दिया, फेसबुक देखना शुरू कर दिया, कुछ और देखना शुरू कर दिया। ऐसा नहीं होगा इस रेसिपी में। इसमें हमें मुसलसल चम्मच चलाते रहना है। इसलिए मैंने आपको कहा है कि सब काम छोड़कर बैठ जाएं और रेसिपी देखें, गौर से सुनें, स्किप नहीं करना किसी भी स्टेप को। आज रेसिपी बड़ी मीठी मीठी सी है, क्यों ना थोड़ी सी मीठी मीठी सी बातें भी कर लें। तो अक्सर मौक़ों पर लोग मुझे कह देते हैं कि आपका लहजा सख्त है, आप सख्ती से बात करती हैं, गुस्से में क्यों बोल रही हैं। हालांकि मैं ऐसा बिल्कुल नॉर्मल बोल रही होती हूँ, गुस्से में नहीं बोल रही होती। बल्कि किसी ने मुझे मैसेज करके भी कहा है कि आपकी वीडियोस तो अच्छी हैं लेकिन थोड़ा प्यार से बोला करें। क्या आपको भी यही लगता है कि मैं सख्त लहजे में आपके साथ बात कर रही हूँ? अगर लगता है या क्या लगता है, कमेंट करके मुझे लाजमी बताएं। यह देखें शीरा हमारा तैयार हो चुका है। मैंने इसे पानी में डालकर देखा है थोड़ा सा, तो ये देखें ये इस तरह से बन रहा है, इसमें क्रिस्टल नहीं बन रहे, कोई ज़रा नहीं चीनी का वापस बन रहा, तो इसका मतलब है कि हमारा शीरा तैयार हो चुका है। तो चलें फ्लेम ऑफ करते हैं और नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। अब हम क्या करेंगे कि शीरे को डिश में निकाल लेंगे। डिश को मैंने ग्रीस कर लिया था, ऑयल लगा लिया था पूरी डिश में अच्छे तरीके से, ताकि ये शीरा अंदर ना चिपके। इस डिश में हमने इसे इसलिए निकाला है ताकि ये जल्दी ठंडा हो जाए। हल्का सा जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसे इस तरह से इकट्ठा करना शुरू कर देंगे।
चलें इसे हम इकट्ठा करते हैं और साथ में वो बातें भी करते हैं जो इकट्ठी हो चुकी हैं। तो असल में होता क्या है, मैं आती हूँ, वीडियो बनाई, काम की बात की, काम से मुतल्लिक, और छोटी वीडियो बनाने की कोशिश करती हूँ, बनाकर चली गई। लेकिन आज मैंने आपको बताया टेक्निकल किस्म की वीडियो है, देखने से ताल्लुक़ रखती है, तो वीडियो थोड़ी लंबी है तो बातें करने का मौका मिल गया। अगर मैं चाहती तो ये वीडियो भी कट कर सकती थी, छोटी कर देती, लेकिन फिर आपको समझ ना आती कि क्या हुआ है। तो इसलिए मैंने सोचा कि इस वीडियो को थोड़ा लंबा ही होना चाहिए ताकि एक एक स्टेप, एक एक चीज़ को आप अच्छे तरीके से देख लें और समझ लें। अब ना मुझे इस डिश को टच करते हुए डर लग रहा है, ये गर्म है और पहले मेरा हाथ जल चुका है, शीरा लग गया था मेरे हाथ पर। थोड़ा सा सोचा मैं कितने जतन कर रही हूँ आपके लिए, और आप आते हैं चुप करके रेसिपी देखी, वीडियो देखी और चले गए, ना कोई फीडबैक ना कोई लाइक। तो लाइक कर दिया करें वीडियो को और सब्सक्राइब भी कर लें चैनल को, और कमेंट करके भी बताया करें कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, और फीडबैक भी दिया करें। आप हमारे साथ तस्वीरें भी शेयर कर सकते हैं, पिक्चर भी शेयर कर सकते हैं। मैं अपने फेसबुक पेज पर उन्हें शेयर करती हूँ सबके साथ, तो मुझे अच्छा लगता है, मेरा खून बढ़ जाता है कि अच्छा वाकई किसी ने सुना है मुझे। मुझे ये नहीं लगता कि हाँ मैं आई हूँ अकेली ही बोल कर चली गई, कोई सुनने वाला ही नहीं है। और जब कोई आगे से रिएक्ट ना करे तो ऐसे ही लगता है जैसे कोई नहीं है सुनने वाला, हम दीवारों के साथ बातें कर रहे हैं, तो फिर मज़ा भी नहीं आता। ये देखें अब ये हार्ड हो चुका है, कुछ ठंडा भी हो चुका है पहले से और हार्ड भी हो चुका है, सख्त हो गया है। तो जैसे जैसे ये सख्त होता जाएगा ना, ये ढीठ होता जाएगा, चिपकना ज़्यादा शुरू कर देगा, जल्दी उतरेगा ही नहीं, पावर लगेगी इस पर हमारी थोड़ी सी। तो इसको हमने हाथ में कर लिया है और हाथ में लेकर इसे इस तरीके से दस पंद्रह दफ़ा आपने करना है इसको। ये वाला अमल आप दस पंद्रह दफ़ा करने के बाद इसे एक इस तरह से सर्कल सा बना लें, टायर सा बना लेंगे। अब आपने देखते जाना है कि मैं क्या कर रही हूँ और आपने भी ऐसे ही करना है। ये देखें इसको हम अच्छे तरीके से रोल कर लेंगे मैदे में, और हर दफ़ा मैदे में रोल करने के बाद इस तरीके से इसको बल दे लेंगे और दोबारा इसको खींचना शुरू कर देंगे। आहिस्ता आहिस्ता खींचना है इसको, ज़्यादा नहीं खींचना, कोशिश करनी है कि हर तरफ से ये सर्कल बराबर ही हो। यूँ खींचेंगे हम इसको आहिस्ता आहिस्ता और इसको बड़ा करते जाएंगे और फिर इसको बल दे लेंगे। रोल किया और बल दे लिया। हर दफ़ा इसके ऊपर हमने मैदा लगाना है, मैदा छिड़कना है, रोल करना है मैदे में, जैसे भी आप लगाएं इसको लगाना है।
और फिर इस तरह करके रोल कर लेंगे, बल दे लेंगे और यूं खींच के इसको लंबा करेंगे। हल्का हल्का खींचना है, ज़्यादा भी पावर नहीं लगाइएगा वरना ये टूट ही ना जाए। तो इस तरह लंबाई में इसको खींचते जाना है हल्का हल्का। ये देखेंगे इसके बनते जा रहे हैं थ्रेड, ये तारें सी बनती जाएंगी बारीक बारीक। इसी तरीके से हम इसे ये अमल कई दफ़ा करेंगे और हर दफ़ा ये मैदा इसको लगा लेंगे। जब तक मैदा ख़त्म नहीं हो जाता हमने यही अमल करते रहना है। तो चलें ये भी बनाते जाते हैं और साथ कुछ रेसिपीज़ के हवाले से भी बात कर लेते हैं। मैंने कुछ रेसिपीज़ अपलोड की हुई हैं अपने चैनल पर, न्यू हूँ अभी मैं और कुछ मसरूफ़ियात भी हैं जिनकी वजह से कम ही मैं रेसिपी अपलोड करती हूँ, लेकिन करती ज़रूर हूँ, शौक़ है मेरा। जब कभी मुझे मौका मिलेगा ना तो मैं रोज़ाना भी इंशाल्लाह लगाया करूँगी वीडियो। हाँ, तो मैं आपको बताने लगी थी जो अब तक मैं रेसिपीज़ लगा चुकी हूँ, सबसे ज़्यादा उनमें से जो पसंद की गई हैं, देखी गई हैं रेसिपीज़, वो मैं आपको बताने लगी थी। उनमें से एक अलसी की पिन्नी मेरी रेसिपी थी जो बड़ी हिट हुई थी, चली थी और ग्यारह हज़ार प्लस उसके व्यूज़ थे। किसी नए यूट्यूबर के लिए ये बड़ी बात होती है। उसके बाद आटा गूंदने वाली मशीन पर मैंने रिव्यू दिया था, दिखाई थी मशीन, आटा गूंदने का तरीका बताया था उसमें, वो वीडियो भी पसंद की गई। और दही जमाने के मुतल्लिक जो वीडियो थी जिसमें गाढ़ा सख्त दही जमाने के मैंने दो तरीके बताए हैं, वो वीडियो भी अच्छी रही। और tomato ketchup कैसे आप साल भर बनाकर उसे किचन शेल्फ़ पर रख सकते हैं, ख़राब नहीं होगी, वो वीडियो भी अच्छी रही। और इसके अलावा और भी कुछ वीडियोज़ हैं जो इस वक्त मेरे जहन में नहीं आ रही। हाँ, और एक सबसे मुश्किल काम जो ख़वातीन को लगता है कि चिकने हो जाते हैं बर्तन बहुत ज़्यादा, Desi Ghee बनाने में, मक्खन बनाने में बहुत मुश्किल होती है, तो टाइम बहुत लगता है, टाइम वेस्ट हो जाता है। तो ऐसा नहीं है, मैंने बहुत ही आसान तरीके से आप पाँच छः किलो मलाई के साथ तीन मिनट में मक्खन निकाल सकते हैं। यह तरीका भी मैंने अपने चैनल पर अपलोड किया हुआ है, आप लाजमी देखिएगा। अच्छा, तो ये डिश भी असल में छोटी है, बड़ी डिश में मैंने कुछ और रखा हुआ था तो यही डिश उठा ली, लेकिन ये ना छोटी है तो हम इसे यहाँ पर डाल लेंगे सारे मैदे को और फिर इसे आसानी से ज़रा बनाया जाएगा। तो ये देखें काफ़ी इसके नरम और मुलायम से थ्रेड बन चुके हैं, तारें सी बन चुकी हैं। मेरा दिल तो चाह रहा है अभी खा लूँ, लेकिन क्योंकि बनाकर दिखाना है अभी आपको, कुछ स्टेप रहते हैं उसके बाद ही खाया जाएगा। patisa हमारा तैयार हो गया है। अब हम कुछ बादाम कश कर लेते हैं।
थोड़े से पिस्ते भी कश कर लेंगे। अगर आप चाहें तो ये दोनों चीज़ें डाल लें, वरना स्किप कर दें, आपकी मर्ज़ी है। बादाम डाल लें या पिस्ता डाल लें या दोनों ही ना डालें, दोनों स्किप कर दें। तो चलें अब हम पतीसे को शेप दे लेते हैं। गोल शेप में होता है तो हम भी गोल शेप दे लेते हैं, वैसे हार्ट शेप में भी होता है। जो भी आपके पास आसानी से चीज़ है जिसमें आप शेप दे सकती हैं उसी में आप शेप दे लें। पहले हम पिस्ता और बादाम डालेंगे, उसके बाद ऊपर patisa डालेंगे। इस तरीके से दबा लेंगे, हल्का हल्का दबाएंगे, ज़्यादा प्रेस नहीं करना इसको। ये देखें ऐसे, वाह देखें कितने इसके लच्छे बन गए हैं और कितना ये नरम सा लग रहा है देखने में भी। इस तरह से निकाल लेंगे, है ना ज़बरदस्त, मज़ा आया देख के। तो चलें एक दो और बनाते हैं और उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि किस तरीके से आप इसको बनाकर ज़्यादा अरसे तक महफूज कर सकते हैं। हाँ तो ये देखें, अगर आप इसे ज़्यादा अरसे तक रखना चाह रही हैं तो फिर इसे क्लिंग रैप में पैक कर लें और किसी एयर टाइट जार में रख दें। आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगी है तो लाइक करें, नहीं अच्छी लगी तो कमेंट करके अपनी तजावीज़ दें। मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, बराबर पर मौजूद बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, इससे मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। ज़िंदगी ने साथ दिया तो दोबारा मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।